नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आप संविधान एवं राज्य व्यवस्था की कोचिंग करना चाहते हैं तो प्लीज़ एक बार हमारे चैनल को विजिट करें। वहां पे आपको संविधान एवं राज्य व्यवस्था की एक प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था शुरू से अंत तक पढ़ा दी गई है और उसके प्रश्न भी करा दिए गए, साथ में आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएगा। तो यदि आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या आरओ आरओ या लोअर पीसीएस या यूपीएसआई, तो आपको अवधारणात्मक संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ने की जरूरत होती है और यहाँ पे पूरी विस्तृत रूप से यहाँ पे संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ाई गई है। और दूसरी के साथ साथ यदि आपको इकोनॉमी पढ़नी है, भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़नी है, तो इस समय एनसीईआरटी पढ़ाई जा रही है वीरेश सर के द्वारा। वहाँ पे एनसीईआरटी नाइन्थ और टेंथ की पढ़ाने के बाद 25 जून से आपको पूरी अर्थव्यवस्था, पूरी इकोनॉमी डे बाय डे आपको पढ़ाकर दो महीने में ख़त्म कर दी जाएगी आपके एग्जाम के ठीक पहले। तो यदि आप संविधान एवं राज्य व्यवस्था या इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं एकदम बेसिक लेवल से, तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर विजिट करें। तो आज अब हम लोग शुरू करेंगे अपना जो आप लोगों ने टेस्ट दिया था उसी का सोल्यूशन करना। अब तक आप लोगों ने कुल बारह टेस्ट दे दिए, ये बारहवें टेस्ट का सोल्यूशन है। चलते एक एक प्रश्न को हम लोग देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित है। पूछ रहा है कौन सा सुमेलित है। राज्यपाल का पद अमेरिका से नहीं, राज्यपाल का पद आपका लिया गया है कनाडा से, ठीक है। राज्यपाल का पद आपका कहाँ से लिया गया है? कनाडा से। और उपराष्ट्रपति का पद ये लिया गया है अमेरिका से, ठीक है। राज्यपाल का कनाडा से, उपराष्ट्रपति का अमेरिका से। राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, ठीक है, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति जो है ये लिया गया आपका आयरलैंड से, ठीक है। तो यही ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। बाकी राज्यसभा एवं विधान परिषद में विशिष्ट सदस्यों का मनोनयन ये आपका लिया गया है आयरलैंड से। आयरलैंड से तीन प्रावधान लिए गए हैं। पहला, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, दूसरी राज्यसभा एवं विधान परिषद में विशिष्ट सदस्यों का मनोनयन, और तीसरा नीति निदेशक तत्व जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। और आयरलैंड का नाम कभी-कभी आयरिश भी पूछ लिया जाता है। तो आपका यहाँ पे तीसरा ऑप्शन आपका गलत, राष्ट्रपति का निर्वाचन पद्धति ब्रिटेन से, ये गलत है। चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका चौथा ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान ब्रिटेन से नहीं लिया गया है? विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ठीक है, ये ब्रिटेन से नहीं लिया गया, ठीक है। बाकी जो सभी ऑप्शन हमारे हैं, जैसे संसदीय शासन प्रणाली, संसदीय शासन प्रणाली कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से। अगर संसदीय शासन प्रणाली ली गई है तो संसद में विधि निर्माण की प्रक्रिया कहाँ से ली जाएगी? भाई जहाँ से प्रणाली ली गई वहीं से कानून बनाने की प्रक्रिया, तो ये भी वहीं से। यहाँ देखो गलत हो गया, बीत नहीं है, यहाँ पे आपका होगा विधि, ठीक है, यहाँ होगा आपका विधि निर्माण की प्रक्रिया। ये संसदीय शासन प्रणाली ली गई ब्रिटेन से, तो विधि निर्माण की प्रक्रिया संसद में क्या कैसे होगी, ये कहाँ से लिया गया? ब्रिटेन से, ठीक है।
और दूसरी संसद विधि का शासन, और विधि का शासन कैसे चलाएंगे, विधि का शासन पूरे देश में कैसे होगा, ये भी कहाँ से लिया गया? ब्रिटेन से। और संसदीय विशेषाधिकार बना रही है, कहाँ से लिया गया? ब्रिटेन से। चारों चारों कहाँ से लिए गए हैं? ब्रिटेन से। और साथ में एक और लिया गया है ब्रिटेन से, एकल नागरिकता। ठीक है, ब्रिटेन से कौन लिया गया क्या? एकल नागरिकता। ब्रिटेन से कुल मूल रूप से पांच प्रावधान लिए गए हैं। एक है संसदीय शासन प्रणाली, फिर संसद में विधि निर्माण की प्रक्रिया, फिर उस विधि का शासन और संसदीय विशेषाधिकार, विशेषाधिकार और एकल नागरिकता। ठीक है, पहला ऑप्शन यहाँ पे हमारा गलत हो जाएगा। पहला विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये कहाँ से ले लिया गया है? ये हमारा लिया गया है जापान से। ठीक है, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से और विधि का शासन ब्रिटेन से। अगला प्रश्न दोस्तों, वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, क्योंकि ये प्रश्न इस तरह डिजाइन किया हूँ इन सबको कि अब तक विभिन्न परीक्षाओं में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं इन टॉपिक से सबको समाहित कर दिया हूँ 25 क्वेश्चन में, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। ठीक है, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान कनाडा से नहीं लिया गया है। ठीक है, ये पूछ रहा है कि नहीं लिया गया। ठीक है, प्रश्न में नहीं लिया गया, लिया गया, इस पर बहुत ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न गलत होने की संभावना बढ़ जाती है अगर हम थोड़ी जल्दबाजी में पढ़ते हैं। पहला, कनाडा संघात्मक शासन व्यवस्था। जहाँ संघात्मक बात आती है आपके दिमाग में तुरंत कनाडा याद आता है। ठीक है, सबने बता रखा है संघात्मक कनाडा, लेकिन उसके साथ साथ और क्या लिया गया? अवशिष्ट शक्तियों का प्रावधान कहाँ से लिया गया? कनाडा से। राज्यपाल का पद कहाँ से लिया गया? कनाडा से। लेकिन गणतंत्रीय व्यवस्था ये कहाँ से लिया गया हमारा? फ्रांस से। ठीक है, तो यहाँ से आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, गणतंत्रीय व्यवस्था ये कनाडा से नहीं लिया गया, ये लिया गया है कहाँ से? आपका फ्रांस से। बाकी के जो तीन हैं, संघात्मक शासन व्यवस्था, जो अवशिष्ट शक्तियां होती मतलब बची हुई शक्तियां, ठीक है, केंद्र के पास है, तो ये हो गई, ये भी आपका है कहाँ से? आपका कनाडा से। और राज्यपाल का पद कहाँ से लिया गया है? ये भी आपका कनाडा से। और उपराष्ट्रपति का पद कहाँ से लिया गया है? ठीक है, उपराष्ट्रपति का अगर पद पूछे तो यह अमेरिका से लिया गया, आगे प्रश्न पूछा जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विकल्प सही सुमेलित नहीं है? यहाँ भी नहीं पूछा है। ठीक है, प्रस्तावना की भाषा या शब्द ऑस्ट्रेलिया से। ठीक है, अब दो चीजें याद रखिएगा, एक प्रस्तावना, एक प्रस्तावना की भाषा या शब्द। हमारे संविधान में प्रस्तावना डाला जाएगा, ये बात ली गई अमेरिका के संविधान से। हमारे हमारे संविधान में प्रस्तावना लिखा जाएगा, हमारे संविधान में प्रस्तावना होगा, ये बात अमेरिका से ली गई। लेकिन उसमें शब्द क्या होंगे, उसकी भाषा क्या होगी, उसके शब्द क्या होंगे, उसकी बोली क्या होगी, ये लिया गया ऑस्ट्रेलिया से। ठीक है, ये दोनों चीज़ें आप अलग अलग करके रखिएगा। ठीक है, क्योंकि कंफ्यूज करते हैं चीज़ें। जैसे विधि का शासन और विधि निर्माण की प्रक्रिया, विधि का शासन कहाँ का है? ब्रिटेन का। लेकिन वहीं पे अगर हम विधि निर्माण की प्रक्रिया की बात करें तो ये कहाँ से हो जाएगा?
जापान से, ठीक है। विधि द्वारा स्थापित नहीं, विधि विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ये आपका जापान से हो जाएगा और विधि का शासन आपका ब्रिटेन से हो जाएगा। उसी प्रकार प्रस्तावना अमेरिका से, लेकिन प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया, संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से लिया गया? दक्षिण अफ्रीका से। दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया कि आप संविधान में संशोधन कर सकें। अवशिष्ट शक्तियाँ, देखिए जर्मनी, जर्मनी से केवल एक उपबंध लिया गया, वो भी आपातकालीन प्रावधान, ठीक है। आपातकालीन प्रावधान जर्मनी से लिया गया है, ठीक है। ये सही सुमिलित नहीं है क्योंकि अवशिष्ट शक्तियों के बारे में अभी आपने पढ़ा कि अवशिष्ट शक्तियाँ कनाडा से, ठीक है, कनाडा से तीन संघात्मक शासन व्यवस्था, अवशिष्ट शक्ति और राज्यपाल का पद, ये तीनों कनाडा से थे, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। मौलिक कर्तव्य सोवियत संघ रूस से और मौलिक अधिकार अमेरिका से, ठीक है। कर्तव्य रूस से, सोवियत संघ से और मौलिक अधिकार अमेरिका से, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान अमेरिका से नहीं लिया गया है? ठीक है, अमेरिका से कौन सा नहीं लिया गया है? न्यायपालिका की स्वतंत्रता, अमेरिका न्याय पे बहुत ज़्यादा जोर देता है, ठीक है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता, क्योंकि वहाँ भी काले और गोरों की लड़ाई चलती रहती है, अगर वहाँ की न्यायपालिका मजबूत नहीं होगी तो ये लड़ाई और भीषण हो जाएगी। तो न्यायपालिका की स्वतंत्रता, स्वतंत्र न्याय न्यायपालिका होनी चाहिए। ये कहाँ का है? अमेरिका से। जो न्यायपालिका ने अपना दे दिया है अपना, जैसे किसी भी मुकदमे में अपना न्याय दे दिया है, उसकी उस न्याय का पुनरावलोकन करने की शक्ति ये भी कहाँ से आती है? ये अमेरिका के संविधान से लिया गया, ठीक है। न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायिक पुनरावलोकन, ये दोनों अमेरिका। एकल नागरिकता, भाई याद रखना, अमेरिका में क्या है? अमेरिका में फेडरेशन है, वहाँ राज्यों ने मिलकर केंद्र का निर्माण किया है, ठीक है। वहाँ संघात्मक शासन व्यवस्था है, लेकिन वहाँ संघ का निर्माण राज्यों ने किया है। तो वहाँ के लोगों के पास दो नागरिकता होती है, एक राज्य की, एक यूएसए की, ठीक है। दो तरीके की नागरिकता होती है। लेकिन भारत में क्या है? भारत में केंद्र ने राज्यों का निर्माण किया है, क्योंकि बहुत ढेर सारे क्या थे, रियासतें थी। रियासतों को एक करके छोटे छोटे चार मतलब बड़े बड़े चार प्रांत बनाए गए थे, उन प्रांतों को फिर तोड़ के चौदह राज्य छह केंद्र शासित प्रदेशों में तोड़ा गया। तो भारत में केंद्र ने राज्यों का निर्माण किया है, तो भारत में एकल नागरिकता है, ठीक है। एकल नागरिकता का प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है, यह अमेरिका से नहीं लिया गया। बाकी प्रस्तावना लिया गया है अमेरिका से। प्रस्तावना की भाषा अगर पूछी जाए तो ये ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। तो एकल नागरिकता कहाँ से? ब्रिटेन से, ठीक है, क्योंकि अमेरिका में खुद ही दोहरी नागरिकता है। अगला प्रश्न, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है?
ठीक है, इनमें से पूछ रहा कौन सा सर्वोच्च है, तो इनमें से सर्वोच्च कौन है हमारा? संविधान। ठीक है, संविधान हमारा सर्वोच्च है। और सर्वोच्च न्यायालय का क्या काम है? ये संविधान की रक्षा करना, उसके प्रावधानों की रक्षा करना, कोई ऐसा संशोधन ना हो जाए कि संविधान की मूल भावना से को ठेस पहुंचे, तो इसकी रक्षा करना सर्वोच्च न्यायालय का काम है। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है। ठीक है, संसद में कानून बनाने की प्रक्रिया होती है, तो हमारा पहला इसका सही उत्तर हो जाएगा कि राजनीतिक व्यवस्था में सब सर्वोच्च क्या है हमारा? संविधान, क्योंकि संविधान से ही जो हमारे तीनों अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका को शक्तियां प्रदान होती हैं, उनको कैसे काम करना ये भी संविधान में लिखा गया है, आपस में उनके बीच क्या संबंध है ये भी संविधान में लिखा गया है। इन सबको शक्तियां मिलती हैं संविधान से, तो संविधान क्या हो गया? सर्वोच्च हो गया। ठीक है, ये सब बातें याद रखिएगा। आपसे निवेदन है भाई साहब, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट कीजिए, और अगर नहीं अच्छा लगता तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन कमेंट करके बता दीजिए क्या और चाहिए आपसे हमें। ठीक है, अगला प्रश्न है कि जिस समय संविधान लागू हुआ, संविधान में आठ अनुसूचियां थीं। ठीक है, पहला प्रश्न पूछा जाता है कि जब समय संविधान लागू हुआ तो कितनी अनुसूचियां थीं, तो आपका उत्तर यहीं पे है, आठ अनुसूचियां थीं। बाद में चार अनुसूचियां जोड़ी गईं। ठीक है, बाद में क्या हुआ, चार अनुसूचियां और जोड़ दी गई। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? पहला कि नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई, ये बात आपकी सही है। ठीक है, नौवीं अनुसूची कब जोड़ी गई? प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में। दसवीं अनुसूची बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ी गई, ये आपका गलत है। ठीक है, क्योंकि जो दसवीं अनुसूची थी ये आपका बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी गई। ठीक है, ये आपका क्या है, गलत है। ठीक है, क्योंकि बावनवीं जो ये दूसरी दसवीं अनुसूची जोड़ी गई, ये बयालीसवें संविधान संशोधन नहीं, ये बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी गई। और यह किससे संबंधित था? ये दल बदल से संबंधित था। ठीक है, दल बदल से संबंधित था। और अगला ऑप्शन है ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई। हाँ, ये ग्यारहवीं उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई, तिहत्तरवें संविधान संशोधन। और बारहवीं चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ी गई। ठीक है, और ग्यारहवीं बारहवीं में क्या था? ग्यारहवीं में हमारा पंचायती राज का प्रावधान रखा गया था, और बारहवीं में क्या रखा गया था? नगर पालिका प्रशासन का प्रावधान था। ठीक है, ये सब बातें आप याद रखिएगा। यही सब प्रश्न अलग अलग तरीके से विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं, तो यहाँ मैंने प्रश्न के माध्यम से सबको समाहित कर दिया है। यदि आप भी टेस्ट देना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, प्लीज़ उस पर क्लिक कीजिए और रोजाना शाम चार बजे आके टेस्ट दीजिए। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? प्रथम अनुसूची, इसमें राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख है।
पहली अनुसूची में क्या है, इसमें राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख है, ये बात आपकी क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। इसमें भारत में कितने राज्य कितने केंद्र शासित प्रदेश होंगे उसका उल्लेख है। द्वितीय अनुसूची में इसमें प्रधानमंत्री के वेतन भत्ते एवं पेंशन का उल्लेख है, ये बात आपकी गलत है, ठीक है। इसमें वेतन भत्ते पेंशन का उल्लेख है लेकिन प्रधानमंत्री के नहीं, ठीक है। इसमें किसके हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, ठीक है, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, ठीक है। इसके साथ उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक तथा राज्यपाल आदि पदाधिकारियों के वेतन भत्ते और पेंशन का उल्लेख है, लेकिन प्रधानमंत्री का उल्लेख नहीं है। तृतीय अनुसूची, इसमें विभिन्न पदाधिकारियों द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप दिया गया, कौन सा पदाधिकारी किस प्रारूप का शपथ लेगा उसके बारे में यहाँ तृतीय अनुसूची में वर्णन है। चतुर्थ अनुसूची में इसमें राज्य एवं संघीय क्षेत्र का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व, मतलब विभिन्न विभिन्न राज्यों का राज्यसभा में कितना प्रतिनिधित्व होगा, कितने सीटें होंगी, कितने उम्मीदवार वहां से चुने जाएंगे, ठीक है, तो उसका प्रावधान कहाँ चतुर्थ अनुसूची में। तो द्वितीय अनुसूची वाला यहाँ आपका गलत हो जाएगा, बाकी आपका सब सही है, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, सही सुमेलित नहीं है तो इसमें आंसर तो लग गया पहले से ही। ये पांचवी अनुसूची में ए एम टी एम मतलब असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है, ये गलत है, ठीक है। ये जो प्रावधान है ये छठवीं अनुसूची में है। अब पांचवी में क्या है, पांचवी में अनुसूचित क्षेत्रों एवं अनुसूचित जनजाति के प्रशासन एवं नियंत्रण के बारे में प्रावधान है, मतलब अनुसूचित जाति के क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण के बारे में प्रावधान है पांचवी में। लेकिन छठवीं में क्या कर दिया गया, उनमें से भी असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम को अलग कर लिया गया, ठीक है। असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, ठीक है, ए एम टी एम, त्रिपुरा और मिजोरम, इनको अलग से निकाला गया और यहाँ पे जो जनजातीय क्षेत्र हैं उनके लिए अलग से प्रावधान किया गया कि अपने अपने एरिया का प्रशासन, इनके एरिया का प्रशासन कैसे चलेगा उसके बारे में प्रावधान है छठी अनुसूची में, ठीक है। सातवीं अनुसूची केंद्र एवं राज्यों के बीच सूचियों के माध्यम से शक्ति का बंटवारा, सूचियों के माध्यम से कैसे किया गया है, तीन सूचियां बनवाई गई हैं, राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची, और इन्हीं के माध्यम से शक्तियों का बंटवारा कर दिया गया है, ठीक है। और राज्य सूची के विषय पर राज्य कानून बनाते हैं, ठीक है। राज्य सूची के विषय पर एक मिनट, आपके राज्य सूची के विषय पर राज्य कानून बनाते हैं, संघ सूची के विषय पर संघ कानून बनाता है, और समवर्ती पे क्या बनाता है, यदि समवर्ती सूची के बारे में राज्य और संघ दोनों बना सकते हैं, लेकिन यदि उसी कानून, उसी पे संघ कानून बना देता है तो राज्य का कानून खत्म हो जाता है। आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाओं का उल्लेख है, ठीक है, कुल बाईस भाषाएं हैं, लेकिन जब संविधान लागू हुआ था इसमें कुल चौदह भाषाएं थी, लेकिन बाद में अलग अलग प्रावधानों द्वारा अलग अलग भाषाएं जोड़ी गईं। और नौवीं अनुसूची में राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधि का उल्लेख है, क्योंकि नौवीं अनुसूची जोड़ी गई तुरंत पहले संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई, ठीक, उन्नीस सौ इक्यावन में। जरूरत क्या थी? क्योंकि देश में विकास की जरूरत थी, अलग अलग प्लांट लगाने थे, ज़मीन का अधिग्रहण करना था, लेकिन कोई अपनी ज़मीन दे नहीं रहा था, इसलिए कानून बनाना पड़ा। और इसमें क्या किया गया कि इसके खिलाफ आप कोर्ट में भी नहीं जा सकते, सरकार जहाँ की ज़मीन लेना चाहती थी आपको मुआवजा दे के ज़मीन ले लेती थी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन दसवीं अनुसूची के बारे में सही नहीं है? ठीक है, दसवीं अनुसूची के बारे में पूछ रहा है, इसे बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में जोड़ा गया, ये बात आपकी सही है। नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई और दसवीं अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी गई है, आपका ऑप्शन सही है। अगला ऑप्शन है कि प्रारंभ में एक बटा तीन या अधिक सदस्य के अन्य दल में एक साथ शामिल होने पर दल बदल कानून में छूट दी गई थी। देखिए, जब ये जोड़ी गई, ठीक है, उस समय ये कहा गया अगर व्यक्तिगत रूप से कोई एक दल को छोड़ के दूसरे दल में जाता है तो उसकी सदस्यता खत्म हो जाएगी। लेकिन यदि किसी दल का विघटन हो जाता है, ठीक है, यदि कोई दल है, बड़ा दल है, उसका विघटन हो जाता है, उसके एक बटा तीन सदस्य किसी दूसरे दल में जाके शामिल हो जाते हैं तो उनकी सदस्य उनकी सदस्यता समाप्त नहीं होगी, ठीक है, तो उनकी सदस्यता समाप्त नहीं होगी। लेकिन बाद में जब इक्यानवेवां संविधान संशोधन हुआ 2003 में, तो ये जो एक बटा तीन सदस्यों के दल बदल से छूट जो दी गई थी ये भी समाप्त कर दी गई, ठीक है। इसमें ये भी क्या हुआ, ये भी समाप्त कर दिया गया कि यदि अब 2003 के बाद जब आपका इक्यानवेवां, ठीक है, यहाँ छियानवेवां ना होके यहाँ क्या है, इक्यानवेवां संविधान संशोधन, इक्यानवे संविधान संशोधन 2003 द्वारा एक बटा तीन सदस्यों के दल बदल की जो छूट थी वो भी समाप्त कर दी गई, ठीक है। इस प्रकार आपके यहाँ तीनों के तीनों ऑप्शन सही है, ठीक है। यहाँ नहीं, ये ऑप्शन आपका गलत हो गया, छियानवेवा नहीं, यहाँ आपका इक्यानवेवा होगा, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपका गलत है, यहाँ छियानवेवा संशोधन 2003 नहीं था, इक्यानवेवा संशोधन 2003 था, ठीक है। इस प्रकार था, क्योंकि आपको पता है कि दसम दसवीं अनुसूची में क्या है, आपका दल बदल कानून का उल्लेख है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आठवीं अनुसूची के विषय में सही नहीं है? आठवीं अनुसूची मतलब भाषा के बारे में पूछ रहा है। संविधान लागू होते समय इसमें केवल चौदह भाषाएं थी, ये बात आपकी सही है, ठीक है। जब संविधान लागू हुआ था तो कितनी भाषाएं थी? चौदह भाषाएं थी, ये आपका सही हो गया। इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी जोड़ी गई। ये कह रहा है कि जब इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ सड़सठ में तो सिंधी भाषा जोड़ी गई, तो ये आपका सही है, सबसे पहले सिंधी ही जोड़ी गई थी, ठीक है, ये भी ऑप्शन आपका सही हो गया। इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ ठीक है, इकहत्तरवें संविधान उन्नीस सौ बानवे में कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, ठीक है, ये तीन भाषाएं जोड़ी गई, ये भी आपका ऑप्शन सही है, ठीक है, ये भी आपका सही है, ठीक है। सिंधी जुड़ गई इक्कीसवें संविधान संशोधन, इकहत्तरवें में हो गई कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। बाकी बावन, अगला ऑप्शन है बानवे में, ठीक है, बानवे में संविधान संशोधन दो हज़ार छः, ये दो हज़ार छः नहीं है, ठीक है, ये दो हज़ार छः ना होके क्या करना है दो हज़ार तीन। बानवे संविधान संशोधन दो हज़ार तीन द्वारा इसमें बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषा जोड़ी गई, ठीक है। इस प्रकार आप देख रहे होंगे जितना भी जितनी भाषाएं जोड़ी गई, प्रारंभ में कितनी थी, कब कब जोड़ी गई, आपको इस प्रश्न के व्याख्या से सब कुछ पता चल गया। इसलिए हम आपसे कहते हैं आप टेस्ट देने आइए, टेस्ट देने के तुरंत बाद आप वीडियो सॉल्यूशन प्राप्त कीजिए और उसको पूरा देखिए, ठीक है, पूरा देखिए, आपको ये टेस्ट आपको एक क्रैश कोर्स की तरह लगेगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, अगर टेस्ट से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके सीधे टेस्ट से जुड़ सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ग्यारहवीं अनुसूची के विषय में सही नहीं है? ये ग्यारहवीं अनुसूची के बारे में पूछ रहा है, तो इसे तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, ये बात सही है, ठीक है, ग्यारहवीं तिहत्तरवें में जोड़ा गया, ठीक है। अरे यार माफ करना, देखिए मैंने ये आपको बताया कि इसे तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, ये बात आपकी सही है, लेकिन इसमें पूछा गया था कौन सही नहीं है, तो इसमें कुल उन्नीस विषय हैं, इसमें उन्नीस विषय नहीं है, ठीक है, इसमें उन्नीस विषय कुल नहीं है, इसमें कुल उनतीस विषय हैं, ठीक है, ये ऑप्शन आपका गलत हो था, ठीक है। यहाँ पे कुल उनतीस विषय हैं, इसमें पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है, ठीक है, ये भी आपका ऑप्शन सही है, यहाँ पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है, तो इस प्रकार इसमें आपका गलत हो जाएगा क्या, इसमें उन्नीस विषय हैं, ये गलत करके आया है, तो कितना हो जाएगा उनतीस विषय हैं, इसमें कुल कितने विषय हैं उनतीस विषय, बाकी तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा इसे जोड़ा गया। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बारहवीं अनुसूची के विषय में सही नहीं है? बारहवीं अनुसूची चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, ये बात आपकी सही है। इसमें नगर पालिका प्रशासन का प्रावधान किया गया, ये भी सही है, क्योंकि आपका ग्यारहवां जो था उसमें किसका प्रावधान किया गया था, पंचायती राज व्यवस्था का। इसमें कुल अट्ठाईस विषय हैं, यही ऑप्शन यहाँ गलत है, ठीक है। इसमें अट्ठाईस विषय ना होके यहाँ कितने विषय हैं, यहाँ कुल अट्ठारह विषय हैं, यहाँ कुल कितने विषय हैं, अट्ठारह विषय हैं। अगला ऑप्शन है यह उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ, ठीक है, ये भी आपका सही, क्योंकि बानवे में बना था, तिरानवे में ये लागू हुआ। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा भाग संविधान में से निरसित किया गया, मतलब निकाल दिया गया है? तो भाग सात, ठीक है, इसमें से कौन सा भाग निकाल दिया गया है, भाग सात। बाकी जो चार तीन और ऑप्शन है, भाग चार का और नौ का और चौदह का, ठीक है, इनको क्या किया गया, अलग अलग समय में ये जोड़े गए हैं, ठीक है। भाग चार का, भाग नौ का, भाग चौदह का। चार का में आपका जोड़ा गया है मौलिक कर्तव्य, ठीक है। चार का में जोड़ा गया है क्या? मौलिक कर्तव्य। और नौ का में आपका जोड़ा गया है नगर पालिका, ठीक है। नौ का में जोड़ा गया आपका नगर पालिका और चौदह का में आपका अधिकरण की बात की गई है, ठीक है। तो इस प्रकार मूल संविधान में कितने भाग थे? बाईस भाग थे। लेकिन यदि आप देखें तो तीन और जुड़ जाते हैं, बाईस तीन पच्चीस हो जाते हैं, लेकिन भाग सात को निरसित भी कर दिया गया है। भाग सात ऐसे बना है, लेकिन उसके जो प्रावधान थे वो सब निरसित कर दिए गए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? यहाँ भी पूछ रहा है कौन सा नहीं है। भाग एक में संघ एवं राज्य क्षेत्र की बात हुई है, ये बात सौ परसेंट सही है कि भाग एक में संघ एवं राज्य क्षेत्र की बात हुई है, ठीक है। दूसरा, भाग चार में मौलिक कर्तव्य, अरे भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों की बात हुई, मौलिक कर्तव्य भाग चार का, ठीक है, बाद में जोड़ा गया, तो ये ऑप्शन आपका क्या है, गलत है। भाग नौ में पंचायत की बात हुई है, भाग दस में अनुसूचित एवं जनजाति क्षेत्र। देखिए यहाँ पे गलती क्या होती है, आदमी याद करता है भाग भी, याद करता है अनुसूचियां भी। जब अनुसूचियों की बात थी तो पंचायत की बात कहाँ थी, अनुसूची ग्यारह में। लेकिन जब भाग की बात होती तो भाग नौ में पंचायत की बात होती है, ठीक है। और वहाँ अनुसूचियों में अगर हम देखते हैं तो नगर पालिका की बात होती है आपका अनुसूची बारह में, और यहाँ भाग में जब बात होती है तो नौ का में, ठीक है। तो ये डिफरेंस जो है आप याद रखिएगा, नहीं तो कभी-कभी प्रश्न आते हुए प्रश्न गलत हो जाते हैं और इनका दुख हमें बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो जब भाग की बात होगी तो भाग नौ में पंचायत है और भाग नौ का में क्या नगर पालिका है, नौ का में क्या है नगर पालिका है। अनुसूचित एवं अनुसूचित जनजाति क्षेत्र, अनुसूचित एवं जनजाति जो क्षेत्र है वो तो अगर हम बात करते हैं अनुसूची की तो पाँच, अनुसूची पाँच और छः में देखेंगे आप, ठीक है। लेकिन भाग में जब आप देखेंगे तो भाग दस में अनुसूचित एवं जनजाति क्षेत्र की बात हुई है, ठीक है। ये चीज़ आप किताब से अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यदि आपको कोई दिक्कत होगी तो मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ डिस्क्रिप्शन में एक और लिंक दिया गया है जहाँ पे पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ाई गई है, ठीक है। पूरी संविधान में विस्तार पर वीरेश सर के द्वारा, और वीरेश सर के बारे में आपको बताना चाहूँ, उन्होंने लोअर पीसीएस 2014 और पीसीएस 2016 बिना किसी कोचिंग के उन्होंने क्वालिफाई किया, ठीक है। और संविधान और राज्य व्यवस्था उनका विषय भी रहा। तो इससे अच्छा टीचर आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगा, इसलिए प्लीज़ आप वो वीडियो देखिए और अपनी पढ़ाई को एक सही दिशा दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। पूछ रहा कहीं कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है। भाग पंद्रह निर्वाचन की बात हुई है तो ये आपका सुमेलित है। भाग पंद्रह में निर्वाचन की बात हुई है तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस ए तक, ठीक है।
भाग सोलह कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध, ठीक है, हाँ यहाँ पे कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध की बात की गई है। इस प्रकार ये दोनों आपके क्या सही सुमेलित हैं। भाग सत्रह राजभाषा, ठीक है, भाग सत्रह में राजभाषा तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक, ठीक है, ये भी आपका सही है। भाग अट्ठारह संविधान संशोधन, संविधान संशोधन की बात भाग बीस में होती है, ठीक है, ये ऑप्शन आपका क्या है, भाग गलत है। भाग अट्ठारह में आपका क्या है, आपातकालीन उपबंध तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक, ठीक है, तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक आपातकालीन उपबंध, जो तीन प्रकार के उपबंध किए हैं, ठीक है। तो भाग अट्ठारह क्या है, आपातकालीन, ठीक है, और भाग बीस में संविधान संशोधन, ठीक है, तीन सौ अड़सठ के तहत, ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। तो इस प्रकार हमारा इसमें गलत कौन सा हो जाएगा, कौन सा सही नहीं है, भाग अट्ठारह संविधान संशोधन ये गलत है, क्योंकि भाग अट्ठारह में आपका क्या है, यहाँ पे आपातकालीन उपबंध है, ठीक, तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ सड़सठ तक। अगला प्रश्न है तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है। भाग ग्यारह संघ एवं राज्यों के बीच संबंध, ठीक है, भाग ग्यारह संघ एवं राज्यों के बीच संबंध, ये ऑप्शन आपका सही है, ठीक है, ये पहला ऑप्शन आपका क्या है, सही। अगला ऑप्शन है भाग बारह वित्तीय संपत्ति संपदा एवं वाद, ठीक है, वित्तीय संपत्ति मतलब आपकी संपत्ति संपदा वाद के विषय में बात की गई है भाग बारह में। भाग तेरह भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य एवं समागम, ये बात भी आपकी सही है, ये तीनों ऑप्शन क्या आपके सही हैं। चौथा अस्थाई, भाग चौदह में अस्थाई संक्रमण कालीन एवं विशेष उपबंध, ठीक है, भाग चौदह में संघ एवं राज्यों के अधीन सेवाएं हैं, ठीक है, संघ एवं राज्यों के अधीन कौन कौन सी सेवाएं हैं उसकी बात की गई भाग चौदह में, ये ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है, ये ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है, ठीक है, कौन सा विकल्प इसमें सही नहीं है, अनुच्छेद संघ में संघ का नाम और राज्य क्षेत्र का उल्लेख है, ठीक है, अनुच्छेद की बात कर रहा है, ठीक, अनुच्छेद की बात कर रहा है कि पहले अनुच्छेद में संघ का नाम एवं राज्य क्षेत्र का उल्लेख है, तो ये सही है क्योंकि वहीं लिखा गया है, भारत की बात की गई इंडिया जो कि भारत है, ठीक है, तो इंडिया जो कि भारत है राज्यों का संघ होगा, ये बात अनुच्छेद एक में कही गई है, ठीक है, तो ये पहला ऑप्शन हमारा क्या है, सही है। अनुच्छेद दो के तहत भारतीय संघ में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है, तो ये भी आपका ऑप्शन सही है। नए राज्यों का प्रवेश कैसे, जैसे भारत किसी दूसरे देश में आक्रमण करे, वहाँ की ज़मीन हथिया ले, तो उसका प्रवेश कैसे होगा, ठीक है, वहाँ की जनसंख्या का प्रवेश भारत में कैसे होगा, ये सब बातें कहाँ अनुच्छेद दो में दी गई हैं, ये भी सही है। अनुच्छेद तीन के तहत नए राज्यों के निर्माण, उनके क्षेत्रों, सीमाओं तथा नाम में परिवर्तन का उल्लेख है। भारत के अंदर ही नए राज्य बना दे, जैसे यूपी को तोड़ के दो राज्य बनाने की चर्चा हो, हो रही थी बीच में, ठीक है। यूपी को तोड़ के दो राज्य बनाए भी गए, एक उत्तराखंड एक उत्तर प्रदेश, ठीक। उसी प्रकार बिहार को तोड़ा गया, झारखंड बना गया, मध्य प्रदेश को छत्तीसगढ़। ये सब प्रावधान कहाँ से? अनुच्छेद तीन के तहत, ठीक है। उनके नाम, क्षेत्र और सीमाओं में परिवर्तन किया जा सकता है। यहाँ तो सभी विकल्प आपके सही हैं, ठीक है। यहाँ पे सही भी विकल्प आपके सही हैं। अगला प्रश्न है, एक राज्य को संघ में शामिल करने अथवा नए राज्य की स्थापना करने की कार्यपालिका शक्ति निम्नलिखित में किसके पास प्राप्त है? तो ये प्राप्त है आपको संसद में। मतलब एक नए राज्य की स्थापना करना और किसी राज्य का जो क्षेत्र है, ठीक है, एक राज्य को संघ में सम्मिलित करने और नए राज्यों की स्थापना करने की जो शक्ति है वो किसके पास है? ये आपके पास संसद के पास है, ठीक है, ये संसद के पास है। बाकी लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, ये तीनों के तीनों, ठीक है, ये तीनों के तीनों मिलकर किसका निर्माण करते हैं? संसद का निर्माण करते हैं, ठीक है। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों मिलकर संसद का निर्माण करते हैं। अगला प्रश्न हमारा, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है। संविधान के जो प्रथम अनुच्छेद है उसके अनुसार भारत क्या है? भारत राज्यों का यूनियन है, ठीक है। भारत क्या है? राज्यों का यूनियन है। और फेडरेशन की बात कहाँ है? अमेरिका में, ठीक है। अमेरिका में राज्यों का फेडरेशन है, ठीक है। अमेरिका में क्या है? राज्यों का फेडरेशन। भारत में क्या है? राज्यों का यूनियन, ठीक है। यहाँ केंद्र ने राज्यों का निर्माण किया है, वहाँ राज्यों ने मिलकर केंद्र का निर्माण किया है अपनी सुरक्षा और अपनी व्यापार को ध्यान में देख रखते हुए। अगला प्रश्न है कि भारत में कितने राज्यों में केंद्र शासित प्रदेश हैं? ठीक है, अभी बहुत उठापटक चली और इस समय कुल 28 राज्य हैं। उनतीस राज्य पहले थे, एक राज्य खत्म हो गया जम्मू कश्मीर, उसको दो केंद्र शासित प्रदेश में तोड़ दिया गया तो 28 राज्य हो गए। पहले सात केंद्र शासित प्रदेश थे तो नौ हो गए। फिर बाद में क्या हुआ, दादर नगर हवेली दमन दीव को एक कर दिया गया, नौ से फिर आठ हो गए, तो आठ राज्य आठ केंद्र, अट्ठाईस राज्य आठ केंद्र शासित प्रदेश इतने इस समय भारत में हैं। ठीक है, किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया? यह उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र को किसका दर्जा दे, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दे दिया गया। ठीक है, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में। ठीक है, ये कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यानवे में ये किया गया। ठीक है, इसको एनसीआर घोषित कर दिया गया, नेशनल कैपिटल रीजन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है कि भारत में राज्य पुनर्गठन आयोग की संस्तुति के आधार पर राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? तो ये किया गया उन्नीस सौ छप्पन में। ठीक है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया उन्नीस सौ छप्पन में और कुल चौदह राज्य बनाए गए और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। ठीक है, चौदह राज्य छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए और बाकी इससे पहले जो प्रांतीय सिस्टम चलता था, जो चार प्रांत में ए बी सी डी बटे थे, उनको इन श्रेणियों को प्रांतों को खत्म कर दिया गया, चारों प्रांतों को खत्म करके और ये बना दिए गए चौदह राज्य छह केंद्र शासित प्रदेश। और भाषाई आधार पर पहला राज्य जो बना था हमारा उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश। ठीक है, आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश, ठीक है। लिखते नहीं बन रहा लेकिन आप समझ जाइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि राज्य पुनर्गठन आयोग के आधार पर राज्यों की ए बी सी डी श्रेणी समाप्त कर दी गई, ठीक है, ये चारों श्रेणियां समाप्त कर दी गई। इसके स्थान पर भारत में कितने राज्य केंद्र शासित प्रदेश सृजित हुए? तो चौदह राज्य छह केंद्र शासित प्रदेश बने थे, ठीक है। इसके चारों जो श्रेणियां थी इनको खत्म करके चौदह राज्य छह केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। अगला प्रश्न है, राज्य पुनर्गठन के लिए बने Fajal Ali aayog में कौन सम्मिलित नहीं था? ये पूछ रहा है Fajal Ali aayog, ठीक है। एक हुआ, एक था आपका जेवीपी जिसमें थे जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभि सीतारमैया, ठीक है। एक समिति ये बनी थी, ये कब बनी थी? उन्नीस सौ अड़तालीस में। लेकिन इसके बाद बनी उन्नीस सौ तिरपन में एक और बनी समिति जिस, जिसका नाम था Fajal Ali aayog, उसमें के एम पणिकर थे, हृदयनाथ कुंजरू थे और एक फजल अली। तो इनमें कौन नहीं थे? इसमें पट्टाभि सीतारमैया नहीं थे, क्योंकि ये ये जवाहरलाल नेहरू वाले आयोग में थे, ठीक है। जे जे पी बी जवाहरलाल नेहरू और पटेल और पट, पट्टाभि सीतारमैया और वल्लभ भाई पटेल, तो उसमें थे। और बाकी फजल अली, हृदयनाथ कंजरू और के एम पणिकर Fajal Ali aayog में थे, ठीक है। इस प्रकार आप लोगों का जो आप लोगों ने टेस्ट दिया था उसकी पूरी विस्तृत व्याख्या हो गई। मेरी कोशिश रही है इससे रिलेटेड जितने प्रश्न बन सकते थे सबको कवर करूं और सबको मैंने कवर किया। अगर कुछ छूट गया हो आप कमेंट करके बता दीजिएगा। और आपसे फिर से विनम्र निवेदन है, यदि आप संविधान राज्य व्यवस्था पढ़ना चाहते हैं तो आप आइए, हमारी जो प्लेलिस्ट है चैनल पे आप उस पर विजिट कीजिए, एक बार उसको देखिए, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। आप प्लीज़ आइए वहाँ पढ़िए। और इकोनॉमी भी पढ़ाना पढ़ाई जा रही है, अभी तो N C E R T base पे इकोनॉमी पढ़ाई जा रही है, लेकिन 25 जून से आपको जो जनरल इकोनॉमी पूछी जाती है वो भी पढ़ाई जाएगी, क्योंकि शुरू में थोड़ा सरल पढ़ाया जाएगा। इससे क्या होगा कि आपको इकोनॉमी समझ में आएगी। और हिंदी के भी कुछ नोट्स पढ़ गए हैं। तो इस प्रकार धीरे धीरे ये चैनल ग्रो कर रहा है। तो आपसे भी निवेदन, आप इस पर विश्वास करिए, आइए जुड़िए और लगातार अपनी पढ़ाई को नया आधार दीजिए, ठीक है। इसी प्रकार आज आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।